दोस्तों, ये कहानी एक सच्ची घटना के ऊपर आधारित है और ये कहानी है साल 1975 के वक्त की, जब चिली के प्रेसिडेंट को अमेरिकन सोल्जर्स हटाकर वहां पर अमेरिका के सरकार को बैठाना चाहते थे। लेकिन चिली के आम जनता चिली में अमेरिका के सरकार को आने देना नहीं चाहती थी, इसीलिए वो लोग अमेरिका के खिलाफ प्रोटेस्ट पर उतर आते हैं। इसके बाद अमेरिकन सोल्जर्स उनके ऊपर इस हद तक टॉर्चर करते हैं जिसको देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो कहानी की शुरुआत में हम लीना नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि एयर होस्टेस का काम करती है और छुट्टी होने की वजह से वो कुछ दिनों के लिए अपने होम टाउन चिली आती है। इसी बीच रास्ते में वो कुछ लोगों को प्रोटेस्ट करते हुए देख पाती है जिसको उसका बॉयफ्रेंड डैनियल लीड कर रहा था। लेना अपने साथियों को वहां से जाने के लिए कहती है और वो डैनियल से मिलने के लिए जाती है। दूसरी तरफ डैनियल उसे देखकर काफी खुश होता है और वो दोनों वहाँ पर काफी देर तक बात करते हैं। डैनियल उसे अपने घर लेकर जाता है, जहाँ पर पहुंचते ही लेना देखती है कि उसके घर में चिली के प्रेसिडेंट की काफी सारे फोटोज थे। दरअसल डैनियल चिली के प्रेसिडेंट को सपोर्ट करता था और वो नहीं चाहता है कि चिली में प्रेसिडेंट को हटाकर कोई आर्मी रूल आए। खैर, वो दोनों वहाँ पर एक दूसरे के साथ काफी टाइम स्पेंड करते हैं और अगली सुबह डैनियल को उसका एक दोस्त कॉल करके कहता है कि उनके शहर में अमेरिकन सोल्जर्स आ चुके हैं और जो लोग उनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो लोग उन्हें जान से मार रहे हैं। अब ये बात सुनकर डैनियल काफी डर जाता है क्योंकि वो भी चिली के प्रेसिडेंट को सपोर्ट करता था, लेकिन वो मरना नहीं चाहता है, इसीलिए वो शहर छोड़ने का फैसला करता है और लेना को सारी सच्चाई बताने के बाद लेना को लेकर वहां से निकल जाता है। बाहर पहुंचते ही वो देखता है कि शहर की हालत काफी खराब हो चुकी थी और हर तरफ अमेरिकन सोल्जर्स जो लोग चिली के प्रेसिडेंट के समर्थक थे उन्हें पकड़कर जान से मार रहे थे। इसी भगदड़ में डैनियल भी लेना को लेकर फंस चुका था और साथ ही साथ वो शहर के इस बिगड़ते हुए हालात को अपने कैमरा में रिकॉर्ड भी कर रहा था। इसी बीच अमेरिकन सोल्जर्स उसे और लीना को देख लेते हैं और उन दोनों को पकड़ लेते हैं। वो लोग डैनियल को बहुत बुरी तरीके से मारने लगते हैं और उधर लीना उसे बचाने की कोशिश करती है पर इसका फायदा कुछ भी नहीं होता। खैर, अमेरिकन सोल्जर्स उन दोनों को बाकी सारे जिंदा लोगों के साथ हिरासत में ले लेते हैं। इसके बाद उन सभी लोगों को एक मैदान में लेकर जाया जाता है जहां पर थोड़ी देर में एक आदमी अपने मुंह में एक काला कपड़ा ढककर आता है। वो उन सभी लोगों में से उन लोगों को चुनता है जो कि प्रेसिडेंट के समर्थक थे और प्रेसिडेंट के लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे। लेकिन हैरानी की बात तो यह थी कि उसने अपने चेहरे से काले कपड़े को नहीं हटाया था, यानी वो बिना देखे ही लोगों को चूज कर रहा था। वो जिन लोगों को चूज कर रहा था उनमें से कुछ लोगों को जान से मार दिया जाता है और कुछ लोगों को बंदी बनाकर आर्मी कैंप लेकर जाया जाता है। इसी दौरान वो आदमी डैनियल का भी नाम लेता है, जिस वजह से डैनियल को एम्बुलेंस में बैठाकर आर्मी कैंप लेकर जाया जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि डैनियल को वो लोग एक रूम में इलेक्ट्रिक शॉक देकर काफी टॉर्चर कर रहे थे। दूसरी तरफ लेना तो बच गई थी, लेकिन वो डैनियल को बचाना चाहती थी, इसीलिए वो डैनियल के उन दोस्तों के पास जाती है जो कि डैनियल के साथ उस प्रोटेस्ट में हिस्सा थे।
लेना उन्हें डैनियल को छुड़ाने के लिए उनसे रिक्वेस्ट करती है, जिसमें वो लोग कहते हैं कि वो लोग चाहकर भी डैनियल को वहाँ से नहीं छुड़ा सकते। साथ ही साथ वो लोग ये भी कहते हैं कि डैनियल को अमेरिकन सोल्जर्स कॉलोनिया नाम की एक जगह पर लेकर गए हैं, जहाँ पर लोगों के ऊपर इस हद तक टॉर्चर किया जाता है कि वो जगह नर्क के बराबर है। अब ये बात सुनने के बाद लेना फैसला करती है कि वो अकेले ही डैनियल को बचाने के लिए कॉलोनिया जाएगी, जिसके बाद वो कॉलोनिया के लिए निकल पड़ती है और काफी लंबा सफर करने के बाद वो बस से एक सुनसान रास्ते में उतर जाती है। रास्ते को छोड़कर वो एक खेत और फिर वो एक घने जंगल से होकर फाइनली कॉलोनिया के दरवाजे तक पहुंच जाती है। दरवाजे को नॉक करने के बाद घेसला नाम की एक औरत उसे नर्क में स्वागत करती है। लेना उससे कहती है कि वो इस कॉलोनिया कम्युनिटी में ज्वाइन होना चाहती है, जबकि यहाँ पर सभी लोग इस जगह को छोड़कर भागना चाहते हैं। खैर घिसिला जब उसे हेडक्वार्टर लेकर जा रही थी तभी लेना को तेज सायरन की आवाजें सुनाई देती है, जिससे वो काफी डर जाती है। घिसिला उसे बताती है कि ये आवाज यहाँ पर नॉर्मल है और फिर वो लेना को कम्युनिटी के लीडर पॉल के पास लेकर जाती है। पॉल दरअसल इस कम्युनिटी का यमराज है और वो लेना से उसकी निजी जिंदगी के बारे में पूछता है, जैसे कि वो कहाँ से आई है, उसकी बॉयफ्रेंड है या नहीं, ये सब कुछ। जिसके जवाब में लेना कहती है कि उसकी कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं है और वो भगवान के रास्ते पर चलने के लिए यहाँ पर आई है। अब पॉल को उसके ऊपर शक होता है कि वो जरूर यहाँ पर किसी मकसद से आई है, इसीलिए पॉल उसे कपड़े उतारने के लिए कहता है और लेना को ना चाहकर भी कपड़े उतारनी पड़ती है। जिसके बाद पॉल उससे फिर से उसकी यहाँ पर आने की मकसद पूछता है, जिसमें लेना फिर से वही जवाब देती है जिससे पॉल को उसके ऊपर भरोसा होता है। इसके बाद लेना को उसकी रूम दिखा दिया जाता है जहाँ पर वो सभी लड़कियों के साथ रहने वाली थी। वहाँ पर हर रात रहने वाले लोगों को एक टैबलेट दी जाती है, लेकिन कोई भी ये बात नहीं जानते कि वो टैबलेट उन्हें किस लिए दी जा रही है। दूसरी तरफ डैनियल के ऊपर इतना टॉर्चर हुआ था कि उसका हालत काफी खराब हो गया था और डॉक्टर का कहना यह था कि डैनियल अपनी मानसिक संतुलन को खो चुका है। ये बात जानने के बाद भी कि डैनियल एक पागल है, वो लोग डैनियल को एक फैक्ट्री में काम करने के लिए छोड़ देते हैं। लेकिन हमें पता चलता है कि डैनियल कोई पागल नहीं बल्कि पागल बनने का नाटक कर रहा था। दूसरी तरफ लेना को भी खेत में मजदूरी करवाया जा रहा था। इसी बीच एक रात लेना जब सो रही थी तभी वो देखती है कि कुछ लोग लड़कियों को पकड़कर जबरदस्ती उन्हें कहीं पर लेकर जा रहे थे। लेना भी उनका पीछा करती है और उनके पीछे पीछे पॉल के केबिन तक पहुंच जाती है। वहां पर पहुंचकर वो देखती है कि पॉल उन लड़कियों को ये कहकर टॉर्चर कर रहा था कि उन लड़कियों के ऊपर कोई भूत पिशाच का साया है। दरअसल पॉल को लड़कियों को टॉर्चर करने में काफी मजा आता है, इसीलिए वो ऐसे ही झूठा बहाना करके लड़कियों को टॉर्चर करता है और दूसरों को देकर भी लड़कियों को पिटवाता है। दूसरी तरफ ये सब कुछ देखकर लेना एक प्लान बनाती है और अगले ही दिन वो ऐसे दिखाती है जैसे कि उसके अंदर कोई भूत पिशाच का साया हो। इसीलिए उस रात उसे भी पॉल के सामने लाया जाता है और पॉल और बाकी सारे लोग मिलकर उसे वहां पर बेइज्जत करते हैं। दूसरी तरफ उस रात डैनियल कॉलोनिया से भागने के फिराक में था, इसलिए मौका मिलने पर वो वहां से भागने लगता है। लेकिन कुछ ही दूर जाने पर उसका पैर एक तार में जाकर टकराता है, जिससे पूरे कॉलोनिया में सायरन की आवाज बजने लगता है।
उधर ये आवाज सुनकर पॉल और सभी लोग लेना को छोड़कर डैनियल को पकड़ने के लिए उसके पीछे पड़ जाते हैं। डैनियल भागते भागते उस कॉलोनिया कम्युनिटी के एकदम आखिर में पहुंच जाता है, जहां पर वो एक तार के बॉर्डर के ऊपर चढ़कर उसे पार करने की कोशिश करता है, लेकिन उन तारों में करंट होने की वजह से डैनियल को एक झटका लगता है और वो वहीं पर ही गिर जाता है। कुछ देर बाद कॉलोनिया के लोग वहां पर आकर डैनियल को वहां से लेकर जाते हैं, पर वो लोग डैनियल के ऊपर शक नहीं करते क्योंकि उन लोगों के सामने डैनियल अभी भी पागल था। खैर इसके बाद कुछ महीने गुजर जाते हैं और लेना को अभी वहां पर रहे हुए 130 दिन से भी ज्यादा वक्त हो चुकी थी और इन दिनों में लेना ने देखी कि इस कम्युनिटी में कैसे बच्चों के साथ भी टॉर्चर किया जाता है। इसी बीच एक दिन कम्युनिटी के लोगों को तैयार किया जाता है क्योंकि वहां पर जर्मन सिपाही आने वाले थे। वो लोग जर्मन सिपाहियों को काफी अच्छी तरीके से स्वागत करते हैं और इसी दौरान डैनियल लेना को देख लेता है। वो लेना के पास तो जाना चाहता था, लेकिन उसे इस बात का डर था कि कोई अगर उसकी सच्चाई के बारे में जान गया तो वो काफी बड़ी मुसीबत में पड़ सकता है। पर फिर भी वो लेना के पास जाकर उससे बात करता है और उस रात वो दोनों मिलने का फैसला करते हैं। इधर पॉल उन जर्मन सिपाहियों को हथियार और पॉइजन गैस देने वाला था, इसीलिए वो अपने पास बंदी लोगों के ऊपर पॉइजन गैस को एक्सपेरिमेंट करने के लिए उन्हें तैयार करने लगता है। उन लोगों में डैनियल भी था जो जानता था कि पॉइजन गैस के एक्सपेरिमेंट से वो लोग मर जाएंगे। खैर उस रात वो लेना से मिलता है, जहां पर उसे पता चलता है कि लेना को यहाँ पर किसी ने नहीं लाया, बल्कि वो अपनी मर्जी से यहाँ पर आई है ताकि वो डैनियल को बचा सके। इसी बीच जब वो लोग बात कर रहे थे तभी उन्हें एक टनल नजर आता है, जिसको देखने के लिए डैनियल उसके अंदर जाता है। अंदर पहुंचते ही वो कुछ सिपाहियों को देखता है जो एक आदमी को टॉर्चर करने के लिए लेकर जा रहे थे। वो उनके पीछे पीछे जाता है और उस जगह पर पहुंच जाता है जहां पर उसे बांधकर इलेक्ट्रिक शॉक दिया गया था। दूसरी तरफ लेना अभी भी टनल के ऊपर ही थी और उसे घिसीला की आने की आवाजें सुनाई देती है, इसीलिए वो उस टनल के दरवाजे को बंद करके उसे किसी तरीके से ढक देती है। इसके बाद अगली सुबह लेना को पॉल अपने पास बुलाता है और उसे अरसल नाम की एक लड़की के ऊपर नजर रखने के लिए कहता है। लेना जानना चाहती थी कि अरसला यहाँ पर किस लिए रहती है, जिसमें अरसला उसे बताती है कि वो जब छोटी थी तब से वो यहाँ पर है और घिसीला उसकी माँ है। उधर जिस पॉइजन गैस को लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया जाने वाला था उसके लिए सभी लोगों को तैयार किया जाता है, जिसमें डैनियल भी मौजूद था। इसी बीच अरसला को डैनियल के पास से एक तस्वीर मिलती है जिसमें डैनियल के साथ लेना थी, जिसको देखकर वो डैनियल और लेना के बारे में सब कुछ समझ जाती है। उस रात डैनियल लेना से कहता है कि वो जिस टनल में गया था वो टनल ही इस कॉलोनिया कम्युनिटी से निकलने का रास्ता है। साथ ही साथ वो ये भी कहता है कि उन्हें आज ही यहाँ से भागना होगा क्योंकि कल उसके ऊपर वो एक्सपेरिमेंट होने वाला है जिससे वो नहीं बचने वाला। थोड़ी देर बाद वहाँ पर अरसला आती है जो लेना से उसके और डैनियल के रिश्ते के बारे में पूछती है, जिसमें लेना उसे सब कुछ सच सच बता देती है। यहाँ पर अरसला भी उसे अपने बारे में बताती है और कहती है कि वो जानती है कि पॉल ने उसे उसके ऊपर नजर रखने के लिए कहा है। साथ ही साथ वो ये भी कहती है कि वो प्रेग्नेंट है, इसलिए पॉल उसे और उसकी बच्चे को मारना चाहता है।
इसी बीच वहाँ पर घर से ला जाती है और वो लेना और डैनियल की उस तस्वीर को देख लेती है, जिसके बाद वो लेना को पकड़कर पॉल के पास लेकर जाती है। पॉल जब लेना से उस तस्वीर के बारे में पूछ रहा था, तभी डैनियल वहाँ पर आकर कहता है कि वो तस्वीर उन दोनों ने वहीं पर ही खींचा है और वो बड़े ही चालाकी से इसका जिम्मेदार वहाँ पर काम करने वाले एक आदमी के सर पर चढ़ा देता है, जिसके बाद पॉल लेना को छोड़ देता है और उसी रात लेना डैनियल के साथ वहाँ से भागने का फैसला करती है, लेकिन वो दोनों आर्सेला को वहीं पर ही छोड़कर जाना नहीं चाहते थे, इसीलिए वो दोनों आर्सेला को भी अपने साथ लेकर उस टनल से होकर जाने लगते हैं। दूसरी तरफ उनके भागने की खबर पॉल और बाकी सारे सिपाहियों को भी पता चल गया था और वो लोग उन्हें ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। इधर वो लोग जब टनल के आखिर में पहुंचते हैं तभी वो लोग देखते हैं कि टनल में पानी भरा हुआ था, लेकिन उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था, इसीलिए वो लोग उसी पानी में से होकर टनल से बाहर निकलने लगते हैं। डैनियल और लेना तो पानी से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन अर्सेला पानी में ही फंस जाती है और लेना उसके पास आकर उसे किसी तरीके से बचा लेती है, जिसके बाद अर्सेला लेना को उसे बचाने के लिए शुक्रिया अदा करती है और फिर वो लोग जंगल से होकर वहां से भागने लगते हैं। इसी बीच अर्सेला की पैर एक ट्रैप में फंस जाता है जिसको कॉलोनिया के सोल्जर्स ने लगाया था और उस ट्रैप में फंसने की वजह से अर्सेला की वहीं पर ही मौत हो जाती है, जिसके बाद वो दोनों किसी तरीके से वहां से छुपकर एक गाड़ी में बैठकर वहां से भागने में सफल हो जाते हैं। इसके कुछ दिन बाद वो लोग चिली में स्थित जर्मनी के एम्बेसी के पास जाते हैं और एम्बेसडर को वो तस्वीर दिखाते हैं जो डैनियल ने मूवी के शुरुआत में लिया था। अब इन सारी तस्वीर को देखने के बाद वो लोग उन्हें वहां से जाने के लिए पासपोर्ट देते हैं और कहते हैं कि सात दिन बाद तुम लोग यहाँ से जा सकते हो, क्योंकि सात दिनों तक कोई भी फ्लाइट अवेलेबल नहीं है। जिसको सुनने के बाद लेना अपनी दोस्त रोमन, जो कि एक पायलट है, उससे बात करके अपने लिए दो फ्लाइट के टिकट बुक करवा लेती है। लेकिन जब वो लोग एयरपोर्ट के लिए निकलते हैं तभी ये बात एक औरत किसी दूसरे आदमी को बता देती है। इधर लेना और डैनियल एयरपोर्ट पहुंच चुके थे, लेकिन एम्बेसी वाले उन्हें वहां पर उतरने नहीं देते और कहते हैं कि उन्हें एक सेफ जगह पर लेकर जा रहा है, जिसके बाद वो उन दोनों को एक अंडरग्राउंड रूम में ले जाकर छोड़ देते हैं। इधर प्लेन में रोमान लेना के लिए इंतजार कर रहा था और उसे लेना के लिए काफी फिक्र हो रहा था। दूसरी तरफ लेना और डैनियल को पता चलता है कि एम्बेसी वाले उन्हें फिर से पॉल के हाथों सौंप रहे हैं, इसीलिए वो दोनों वहां से भागकर एयरपोर्ट की तरफ जाने लगते हैं और उधर पॉल भी उनके पीछे पीछे ही आ रहा था। काफी मेहनत करने के बाद लेना और डैनियल फाइनली अपने फ्लाइट तक पहुंच जाते हैं और दरवाजा बंद होने के बावजूद रोमन दरवाजे को खोलकर उन दोनों को प्लेन के अंदर ले लेता है। लेना और डैनियल सोच रहे थे कि वो दोनों अब बच जाएंगे, लेकिन तभी पॉल एयरपोर्ट अथॉरिटी से कहकर उस प्लेन को कैंसिल करवा देता है। अब इस चीज से रोमान काफी परेशान था और यहाँ पर लेना उसे कैंसिल होने के बावजूद प्लेन को उड़ाने के लिए कहती है और दोस्ती की खातिर रोमान अपने नौकरी को छोड़कर उस प्लेन को टेक ऑफ करवा देता है, जिसके बाद लेना और डैनियल सही सलामत चिली से बाहर निकल जाते हैं और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।